हेलो स्टूडेंट्स वेलकम टू आई एक्जाम भी आइम करन सरदाना स्टूडेंट्स आर बी ए ग्रेट बी का नोटिफिकेशन आया हुआ है आप सब जानते हैं जिसके अंदर क्वांट का जो सेक्शन है वो बहुत ही ज्यादा कुरूशियल पार्ट है बहुत सरे स्टूड हमें कर पाते हैं due to lack of practice तो आईए आज बात करते हैं क्वांट सेक्शन को कैसे तैयारी उसकी की जाए दो महिने का टाइम में नहीं है तो क्वांट में कैसे हम अपनी sectional cutoff को निकाले और क्या strategy रहनी चाहिए क्वांट सेक्शन में तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो इस पू questions आए वह हम लोग यहां पर देखेंगे साथ के साथ हम लोग देखेंगे क्या कि इसके अलावा हम लोग यहां पर देखेंगे कि cutoff का trend क्या है past years के अंदर complete syllabus क्या है पिछले कुछ years का number of questions asked in past years सो पिछले कुछ year में जो questions आए है number of questions किस chapter से कितने आए है वो भी देखेंगे cutoff भी मैं आपको बताऊंगा साथ के साथ जो common queries है students की वो क्या रहती है math को लेके वो भी हम discuss करेंगे और कहां doubts पूछ सकते हैं आप अगर आपको कोई problem आए और अगले दो महीने में आपको overall त्यारी कैसे करनी है यह हम सब जानेंगे आज के इस session में तो चलिए start करते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूं RBI grade B में total 222 vacancy आई है dear journal की तो जिसको नहीं पता अभी apply कर दीजिए या master's में 55 हैं तो आप apply कर सकते हैं minimum age 21 है maximum age 30 है जो भी graduate है जो banking की त्यारी के बारे में सोच रहे हैं उन सब को यह paper देना चाहिए because यह एक बहुत ही बढ़िया organization है prestigious job है RBI में काम करने का सपना हर किसी का होना चाहिए क्योंकि जब note हमारे हाथ में आता है तो एक अलग feel आती है इस Reserve Bank of India में हमें क्यों नहीं होना चाहिए तो let's start quant की त्यारी कैसे करें साथ के साथ मैं आपको बता दू students हम लोग daily live classes भी लेते हैं हमारे course में videos test notes PDF सब कुछ होता है लेकिन flipped classroom भी है classes भी दी जाती है जिसमें आप doubts पूछ सकते हो तो वह पूरा plan आप download कर सकते हैं 50 days plus 20 days अभी लगवग 50-50 दिन बचे हैं तो pre से पहले आप phase 1 से पहले वह class लेंगे फिर phase 2 की class लेंगे and we take many classes आप देख सकते हैं यहां पर हमने काफी high level question हम class के अंदर discuss करते हैं जैसे यह आप देख सकते हैं profit loss का डियाई है यह ratio proportion का high level question है और इससे पहले आप देखेंगे एक class का train का एक बहुत ही लंबा question है तो ऐसे question आपको student हम high level classes के अंदर कराते हैं तो इसे join करना मत भूलिए साथ के साथ एक और announcement आज दो workshop है जो आपके लिए बहुत हो जरूरी हो सकती हैं दोनों की दोनों एक तो है हमारी new topic FM में add हुआ है NAPFID ये शुशी लगड़े सर आज 13 मही 7 बज़े एक class लेंगे और ऐसे ही एक हमारी है accounting and financial statement RBI ये एक्जाम की जो ये class है ये हमारे new joints ये परतीक finance के expert है ये 8 बज़े session लेंगे तो ये दोनों के लिए अगर आप जानना चाहते हैं तो इसके link आपको description में मिल जाएंगे इस workshop को जरूर जोइन करें क्योंकि दोनों ही classes finance का जो part new add हुआ है accounting और financial statement जो add हुआ है उसके लिए ये classes है आईए अब हम हमारे quant section पे बात करते हैं तो सबसे पहले quant में trend क्या रहा है पिछले कुछ years में शायद आपको पता हो नहीं पता तो देख लीजिए quant का जो section है वहाँ पे आपकी जो cut off है वो out of 30 कितनी रहती है depend करेगा paper का level कैसा आया तो यहाँ पे 2017 का paper difficult आया 2021 का paper difficult आया 2022 का paper difficult आया तो यहाँ पे cut off काफी कम हो गई out of 30 आप देखिए 2017 में it was 4 और 2021 में it was 6 2022 में it was 4.5 तो यह तीन है जो हमारी यहाँ पे cut off रही है 2017 में 2021 में और 2022 में तो students आप देख सकते हैं कि 30 में से जब paper difficult आता है तो 4, 5 या 6 इस range में रहती है जब जब paper आसान आ रहा है इतना मुश्किल नहीं आ रहा वहाँ पे जो cut off है वो 7.5 गई है तो चलिए देखते हैं cut off हमने देख लिया नेक्स्ट देखते हैं अब हमारे पास आगे क्या है इसका क्वांट का सलेबस तो क्वांट में क्या-क्या chapters यह आपको पता होना चाहिए हमारे पास यहां पे है simplification approximation quadratic series इसके अलावा आपके पास है percentage profit loss ratio यह सब arithmetic का part है partnership ages allegation यह सब हमारे course में भी दिया गया है simple interest average time and distance train boat वाले time and work वाले right इसके अलावा अगर हम बात करें next हमारे पास क्या है कुछ और chapters भी है यहां पे students next है हमारे पास probability when diagram mensuration di data interpretation और case led di लगबग यह हैं जो हमारे topics हमारे पास है di के भी है series simplification के भी है और arithmetic भी है सो यह सारे topics पर आपको काम करना पड़ेगा अभी क्योंकि time कम है तो आप पूरा 100% syllabus नहीं कर सकते ना ही हमें 100% question paper में करने होते हैं क्योंकि इतना कम time होता है question का level इतना जादा होता है कि आपके लिए half कर पाना भी मुश्किल होगा paper के अंदर तो वहां अगर हम 8-10 question manage कर ले तो हम उस cut off को निकाल सकते हैं now student हमारा RBI का online course है अगर आप जॉइन करना चाहें तो RBI 47 इस coupon code को आप use कर सकते हैं and student हमारी जो live classes है जो हमारी live classes है YouTube पे मैंने बहुत सारी YouTube पे free आपके बहुत सारे sessions लिये हैं आप देख सकते है time and work हमारे दो channel हैं जिस पे आपको यह content मिलेगा target RBI और i exam भी दोनों पे आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी आप क्वांट वाय करन सर्दाना सर्च कर सकते हैं तो बहुत सारी classes आपको यहां पर मिलेंगी high level questions मिलेंगे आप यह सारी वीडियो देख सकते हैं अब बात करते हैं break up की कि पिछले तीन साल में किस section में कितने question आए यह आपके लिए जानना बहुत जरूरी है जिससे आपको यह पता चलेगा कि आपके लिए जादा important topic कौन सा है सबसे पहले अगर हम बात करें series की अगर हम series की बात करें तो series के question 3-4 question हर बार आ रहे हैं ऐसे ही quadratic के भी 2-3 question हर बार आ रहे हैं तो अगर आप इन दोनों को add कर लें तो आपको कम से कम 4-5 question paper में मिल जाएंगे अगर 4-5 question मिल जाएंगे और इतना ही लगबग cut off है तो आपको यह cut off निकालने में सबसे ज़्यादा help करेगा आपके पास जब 25 मिनट का time होगा इस section का तो आपको सबसे पहला काम करना है ढूंडना है यह chapters कहां है series के question कहां है या quadratic के question कहां है यह आपका सबसे पहला task होना चाहिए कि आप शुरू में 20-25 second लगाके सारे question को एक बर फटा-फट से next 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 करके देख लो attempt करते time और देखो कि quadratic कहां है series कहां है because यह सबसे मैं कहूंगा आसान topic है अगर आप इसको अच्छे से कर लेते हो quadratic के concept समझ लेते हो series बहुत सारी practice कर लेते हो तो आपको तीन चार question तो कम से कम यहां मिल जाएंगे जो आप कर पाएंगे और cut-off के बहुत pass आप इससे पहुच सकते हो मैं यह नहीं कोगा कि यह कर लिया तो आपकी cut-off निकली जाएगी मानलो series paper में solve नहीं हुआ तो क्या करोगे quadratic paper में solve नहीं हुआ तो क्या करोगे कुछ और भी तो करके जाना पड़ेगा न तो इसलिए सिरफ इसके भरोसे नहीं जाना है बट यह आपको cut-off के पास जरूर लेके आ जाएगा तो इसलिए यह सबसे जरूरी है जो आपको करना है इसके अलावा देखिए और क्या करना है आपको डियाई करना है डियाई को छोड़ना नहीं है क्योंकि डियाई के आपको दो सेट मिलेंगे paper में इसके तो यह जो डियाई के सेट होंगे न स्टूडेंट्स यह आपको लगातार प्रैक्टिस करना है डियाई एक ऐसी चीज है जो आप 2-4-5-10 दिन में नहीं सीख सकते यह आपको regular basis प्रैक्टिस करना है आप डेली 2-3 डियाई करें अगर आप डेली क्वांट नहीं कर रह पंदरा सेट्स ओफ डियाई मुझे करने हैं तभी आप इसको कर पाएंगे इसके बाद जो हमारा आता है अरिथमेटिक अरिथमेटिक में देखते हैं अरिथमेटिक में अगर आप देखेंगे तो यहां पर लगबग 10-12 कोर्शन आपको मिलेंगे इसमें सारे चैप्टर है परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, एवरेज, रेशो, एलिगेशन, सिंपल इंट्रस, ट्रेन, बोर्ट, नाओ इतने कम टाइम के अंदर आप सारे टॉपिक नहीं कर पाएंगे तो आप इसमें से 11-12 टॉपिक में से कुछ 6 सा टॉपिक अपने पहले अच्छे कर लीजिए का बेस दोगा और और भी कुछ टॉपिक होंगे जैसे टाइम इंड वोक हैं यह डूएबल है जल्दी हो सकता है टाइम इन वोक में इंट्रस्ट आपको बनाना पड़ेगा तो ऐसे कुश्चन जो है स्टूडेट वह आपको और यह चैप्टर आपको जरूर करने हैं इसके इसको मैं फिर से समराइज कर देता हूं जो जो हमने पॉइंट्स बोले सबसे पहले आपको क्वाडर्टिक सीरीज और सिंप्लिफिकेशन यह जो है अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है क्योंकि इसी से आपको क्या मिलेगा कट आफ के पास जाने का मौका मिलेगा इसके अल 2021 में और 2022 में पेपर का लेवल हाई था आपको हमारे आपे प्रीवियस यह पेपर मिल जाएंगे वो भी आप देख सकते हैं अरित्मेटिक विल बी दे गेम चेंजर जिसने अरित्मेटिक अच्छे से कर लिया वह सेक्षन को जल्दी निकाल पाएगा अरित्मेटिक में कम से पाँच या छे टॉपेक्स पहले करिए उसके बाद ही दूसरे टॉपेक्स को हाथ लगाईएगा सबसे जरूरी है कि बेसिक सीखिए ट्रिक्स काम नहीं आएंगी बहुत जादा पहले आपको बेसिक सीखना है बेसिक से ही आप कितना भी बड़ा डिफिकल्ट कुश्चन हो वो कर सकते हो राइट इसके अलावा आपको हर लेवल के कुश्चन प्रैक्टस करने है प्रैक्टस ऑल दा लेवल बेसिक से स्टार्ट होते हुए हाई लेवल मॉडरेट लेवल डिफिकल्ट लेवल हर चीज़ प्रैक्टस करनी है और अगर आप कॉंट बहुत अच्छे से नहीं जानते हो तो आपको कम से कम डेड़ दो घंटे रोज क्वांट देना है विकॉस फेज वन क्लियर नहीं हुआ तो फेज टू में कैसे जाओगे इसलिए आपको यह करना बहुत जरूर है टाइम आपको रोज देना पड़ेगा आए एक्जामबी के कोर्स जो है वो कैसे कवर करता है फेज वन के क्वांट को जादा तर बच्चों को क्वांट में दिक्कत आती है तो हम लोग अपने कोर्स के अंदर शॉर्ट वीडियो देते हैं concept check questions जो है यह भी आपको मिलते हैं विद शॉर्ट वीडियो राइट शॉर्ट वीडियो का मतलब है उसकी लेंथ दस से पंदरा मिनट के छुटे छुटे चुटे पार्ट बनाए हुए ताकि आपको बहुत लंबे lectures नहीं पढ़ने पड़े crisp study notes है PDF भी जो आपको मिलेंगी वो काफी crisp होंगी और हजारो questions मिलेंगे आपको maths के practice करने के लिए यह overall है हर section में बहुत question आपको यह practice मिलेंगे chapter test आपको मिलेंगे easy, moderate, difficult हर level के और हर chapter में से data sufficiency का question बन सकता है quantity comparison का question बन सकता है तो वो वाले test भी आपको अलग से हर section में मिल जाएंगे हर chapter में मिल जाएंगे और पूरे section के लिए quant के भी section test easy, moderate, difficult लेवल पे आपको मिलेंगे साथ के साथ आपको full length mock test में भी quant मिल जाएगा, right और i exam bhi के सारे mock test वैसे भी free है तो आप वो सारे जो भी bank p.o के जो mains हैं, जो bank clerk के जो mains हैं, उनके test भी आप हमारी website पे free में practice कर सकते हैं, साथ के साथ 8 previous year's papers 2015 onwards, 2015 के बाद जितने भी papers हैं, वो हमारी website पे available हैं, और आपके course में भी हैं, आपके course में तो उसका video solution भी है, तो आप उन्हें जाके देख सकते हैं, right और daily live classes, basics to advance, basics से high level तक की सारी classes में होती हैं, और भी बहुत कुछ है आप देख सकते हैं, plus we have some extra feature in our exclusive course, दो तरह के course है, एक comprehensive और एक exclusive, content तो सब में same है, बट exclusive में कुछ extra picture है, क्या है, इसको द्यान से देखिएगा, right, इसमें आपको exclusive mock मिलते हैं, exclusive mock का मतलब क्या है students, exclusive mock का मतलब है, आपको एक mock दिया जाएगा, phase 1 का, phase 2 का, जब आप enroll करेंगे, तो आपका वो test आपको देना होगा, लेकिन उसका analysis 101 faculty के साथ होगा, और वो आपको guide करेंगे, कि आपको आगे त्यारी कैसे करने है, साथ के साथ ये इसका analysis जो मैंने आपको बताया वो होगा, इसी के basis पे आपको personalize study plan मिलेगा, और आप हर महिने faculty के साथ 101 बात कर सकते हो, हर महिने आप उनसे बात कर सकते हो, कि preparation कैसी हुई, और आगे कैसे त्यारी करें, और interview की preparation guidance भी आप के check होंगे, तो ये interview और descriptive तो दोनों में ही रहेगा, दोनों courses में, बट ये जो personalized वाले जो features ये आपको exclusive में ही मिलेंगे, हमारे दोनों course में descriptive paper जो हैं, वो आपको manually check करके देते हैं faculty, so faculty उसको check करते हैं, आप उनको reply करते हो, वो आपको reply करते हैं, आपका feedback बिलकुल properly personalized यहाँ पे check हो जाता है, we have many students, success stories आप उन्हें देख सकते हैं, RBI में हमारे बच्चे काफी time से top आते रहे हैं, और आप अगर इस course में join करते हैं, तो आप भी अगले RBI grade B officer बन सकते हैं, coupon code यूज़ करिएगा, RBI 47, live class, notes, test, video, interview guidance, सब कुछ यहाँ पे हैं, और daily live classes, उसके लिए plan है, download कर लीजिए, so that's all students, I hope आपको quant की त्यारी के अंदर कुछ चीज़े पता चली होंगी, मेरी बहुत सारी वीडियोज हैं, आपे free में देख सकते हैं, लेकिन बहतर preparation तो course के अंदर ही होगी, क्योंकि वहाँ आप रोज आते हैं, class के अंदर, अपने doubts लेके आते हैं, हमें mail कर सकते हैं, हमें आप वहाँ पे contact कर सकते हैं, doubts के लिए, तो वो features आपको course में मिलते हैं, otherwise आप free videos हमारे channel पे भी देख सकते हैं, that's all students, practice करते रहे, all the very best.